कटोरा है ना, इसके अंदर होल है छोटा सा एक है ना, ये बीस मिनट में भर के कटोरा डूब जाएगा ऐसे ऐसे।
तीन। अच्छा अच्छा, बीस मिनट में भर के डूब जाएगा,
हाँ, तीन बार डूबेगा, बीस बीस मिनट में भरेगा मतलब।
मतलब बीस मिनट का टाइम है इसका डूबने का, तो यानी बीस मिनट काउंट करने के लिए ये बनाया गया है।
हाँ हाँ, तीन बार। हाँ, एक यहाँ पर एक गार्ड की ड्यूटी लगी रहेगी, तीन बार खाली करेगा वो बीस बीस मिनट में। एक घंटा हुआ और उसको बेल को बजा देगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। Hi everyone, welcome back to the channel. And आज बहुत ही खूबसूरत uh, Garh palace जो कि Kota rajasthan में आपको लेके आए हैं और इसके बारे में बात करेंगे, इसके हिस्ट्री के बारे में, और अंदर बहुत कुछ है यार देखने को और बहुत एक्साइटिंग uh, और इंटरेस्टिंग व्लॉग होने वाला है। तो यार पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे और आपको दिखाते हैं फटाफट से, इसके अंदर चलते हैं और शुरू करते हैं व्लॉग। तो यार एंट्री भी बना हुआ है, बड़ा ही खूबसूरत सा ही गेट, बहुत बड़ा गेट है यार और बड़ा ही खूबसूरती के साथ इसका वुडन गेट है पूरा। चलेंगे हम। तो यार टाइमिंग है इसका टेन टू फोर थर्टी और ये रास्ता जा रहा है म्यूज़ियम के लिए। तो यार इसको कलर जो किया गया है वो बाद में किया गया है, वाइट कलर कर दिया है इन्होंने, जो कि यार एक हेरिटेज लुक नहीं दे रहा है इसको, वाइट कलर नहीं करना चाहिए था इस पर। या तो जो ट्रेडिशनल एक हेरिटेज लुक वाला कलर होता है येलो, वो होना चाहिए था। जैसे कि सामने आप देख सकते हैं, this is the original colour of this Garh palace. तो यार ये जो रॉयल्स थे Kota में, जो महाराजा थे, उनके उनका मेन रेजिडेंस था, जो कि अब म्यूज़ियम में कन्वर्ट हो चुका है। तो यार टिकट देख सकते हैं, हमने लिया है फिफ्टी रुपीज़, जो कि इंडियंस के लिए ओनली फिफ्टी रुपीज़ का टिकट है। और अगर आप ऊपर तक जाना चाहते हैं तो it's hundred rupees. अगर आप नॉर्मल म्यूजियम देखना है तो that is fifty rupees only. तो ये छोटे से गेट से हम चलेंगे अंदर।
एंट्रेंस पे जो छोटे गेट रखे जाते थे उनका एक रीज़न ये होता था कि ताकि एनिमी अगर कोई अटैक करता है तो वो बहुत सारे लोग एक साथ गेट के अंदर नहीं घुस सकते, तो वो एक रीज़न होता था पहले के टाइम पे छोटे गेट रखने का एंट्री पे। हालांकि आप देखेंगे जगह बहुत ज़्यादा बड़ी है ये और बहुत खूबसूरत जगह है यार, काफ़ी काफ़ी पुरानी है। तो इस इस, इस किले की जो गढ़ है ये, इसकी इसको बनाया गया था सात सौ साल पहले, जनरेशन बाई जनरेशन इसको बनाया गया आगे। और यार ये देखिए बहुत ज़्यादा पुरानी बिल्डिंग है और पुरानी चीज़ों को देखने में आता है बड़ा ही मज़ा।
कटोरा है ना, इसके अंदर होल है छोटा सा एक है ना, ये बीस मिनट में भर के कटोरा डूब जाएगा ऐसे ऐसे।
तीन, अच्छा अच्छा, बीस मिनट में भर के डूब जाएगा,
हाँ, तीन बार डूबेगा, बीस बीस मिनट में भरेगा मतलब।
मतलब बीस मिनट का टाइम है इसका डूबने का, तो यानी बीस मिनट काउंट करने के लिए ये बनाया गया है।
हाँ हाँ, तीन बार। हाँ, एक यहाँ पर एक गार्ड की ड्यूटी लगी रहेगी, तीन बार खाली करेगा वो बीस बीस मिनट में। एक घंटा हुआ और उसको बेल को बजा देगा फिर।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके।
है ना,
तो उससे बेल बेल बजाने से क्या होता है, टाइम का पता लग जाएगा, मतलब उस टाइम का ये चीज़ लगी हुई।
ये टाइम का पता लग जाएगा सबका, एक बज गई, दो बज गई, ऐसे सबको पहले से।
ये ज्योतिष यंत्र एक है ना, ये मतलब एक राशि वगैरह के हिसाब से इस पे इस पे नंबर्स लिखे हुए हैं हिंदी में, पूरा हिंदी का बना हुआ है, मतलब इसको घुमाया जाता होगा ना।
ज्योतिष ऐसे जन्म सब, हाँ, राशि वगैरह सब बनती थी इससे, हिंदी में बना हुआ है ज्योतिष यंत्र। आप घुमाओ मत इसको, चलता जाएगा ये।
हाँ मतलब घुमाया जा सकता है इसको, हाँ हाँ हाँ। तो यार ये ज्योतिष यंत्र बता रहे हैं कि ज्योतिष यंत्र है, इससे राशि वगैरह और मुहूर्त जो निकालते हैं वो सब चीज़ें इससे कर सकते हैं। तो इसमें तीन लेयर बनी हुई है, तो ये फर्स्ट लेयर है, उसके बाद ये सेकंड और ये थर्ड लेयर है। तो इस तरह से तीन लेयर इसमें बनी हुई है। चलते हैं अंदर। तो यार ये होने वाला है दरबार हॉल गैलरी, और इसके अंदर चलते हैं, क्या क्या है दिखाते हैं आपको। तो ये है महाराजा उम्मेद सिंह जी, जिनका स्टैचू लगा हुआ है, काफ़ी बड़ा है यार। और इसके साथ ही साथ जो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट थे वो यहाँ देखे जा सकते हैं, बहुत ही पुराने हैं और काफ़ी सही कंडीशन में रखे हुए हैं। और यार ये देखिए उस टाइम का हारमोनियम, और ये महारानी का हारमोनियम जो बजाया करती थी। कि यार म्यूज़िक के भी शौकीन होते थे राजा महाराजा। और गणगौर के टाइम पे इस तरह का लुक होता था। और ये हैं यहाँ के महाराज राम सिंह जी, महाराव राम सिंह जी। और यार देखिए Kota जो रियासत थी उसकी मोहरें आप यहाँ देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत मोहर और जो उस टाइम के स्टाम्प होते थे। और ये राजाओं के लिए कुर्सियाँ बैठने के लिए। तो यार इस तस्वीर में देख सकते हैं अंग्रेज़ों के साथ में सभी महाराजाओं के फ़ोटोज़, और जो कि बिल्कुल रियल लग रहे हैं, शायद पेंटिंग है बट रियल, एकदम रियल लग रहे हैं। तो ब्रिटेन की जो महारानी महारानी थी उनके साथ उम्मेद सिंह जी और उनके जो कुछ ऑफिसर्स हैं वो यहीं पे आए थे, तो उस ज़माने का ये पेंटिंग बनाई गई है। और ये राज चिन्ह।
राज चिन्ह है ये Kota का। तो देख सकते हैं Kota का एक हर एक लोगो कह सकते हैं, यहाँ के जो राजा थे उनका एक लोगो था ये, और उसी का एक राज चिन्ह है ये कुर्सी। और ये दिल्ली दरबार ने उमेद सिंह जी को भेंट की कुर्सी उन्नीस सौ ग्यारह में। गंजफा, तो यार ये है गंजफा। छोटी छोटी पेंटिंग्स होती हैं और उनको बहुत ही खूबसूरती से बनाया गया है, जिसे कहते हैं गंजफा। चांदी की मूर्तियाँ आप देख सकते हैं, उस टाइम का शतरंज देख सकते हैं यार। तो ये सब ओरिजिनल शायद चांदी के बने हुए हैं और कुछ अलग मेटल के भी बने हो सकते हैं, जैसे कि ये कुछ चांदी नहीं है, कुछ अलग है। और ये सब डाइसेस हैं ऊपर, डाइस गेम खेलने के लिए उस टाइम डाइस इस तरह की हुआ करती थी। और यार ये सभी जो आप देख रहे हैं कलाकृतियाँ, ये सब चांदी की हैं और ये चांदी की से बने हुए सब आ, सारी कलाकृतियाँ चांदी की बनी हुई हैं। और ये देखिए बहुत खूबसूरत तरीके से यार बनाई गई कुर्सी उस टाइम की, जो कि पूरी चांदी की बनी हुई है। इस पर आप नक्काशी देखिए कितनी खूबसूरती से की गई है और ये पूरी बनी हुई है चांदी की। और ये है पूजा सामग्री जो उस टाइम पे यूज़ की जाती थी, जो बनी हुई चांदी की। और यार ये देखिए सिंहासन, ये देख सकते हैं शीशम की लकड़ी का सिंहासन, जो कि लग नहीं रहा है वुड का है, ऐसा लग रहा है जैसे किसी मेटल का बना हुआ है। तो ये मेन जो राजा होते थे उनका सिंहासन है, जो कि कम्प्लीटली वुडन का बना हुआ है, वुडन थ्रोन। बहुत ही प्यारा सिंहासन है यार। दोनों तरफ बने हुए हैं लायन। और यहाँ पे एक पालना है, चांदी का जड़ाऊ पालना, पूरा चांदी से बना हुआ है पालना, और इसमें कुछ डमीज रखे हुए हैं। और यार उस टाइम की जो ड्रेसेस होती थी वो यहाँ देख सकते हैं, साथ में जूतियाँ भी रखी हुई हैं जो कि रियल हैं सारी। और हुक्के का यार उस ज़माने में भी लोगों को शौक होता था, तो राजा महाराजा हुक्के के मज़े लेते थे। तो ये चांदी के कुछ हुक्के हैं। तो यार काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ देखने को मिली हैं चांदी की। श्रीनाथ जी का सिंहासन है जो कि पूरा कम्प्लीटली चांदी का बना हुआ है, और ये कंप्लीट चांदी का बना हुआ है। कम से कम यार काफ़ी काफ़ी बड़ा है, आप देख सकते हैं। तो कब लगता है पचास किलो से ज़्यादा तो होगा आराम से ये कंप्लीट। अगेन चांदी के कुछ कलमरान, जो कलम रखने की जो एक स्टैंड होता था, तो ये सब चांदी के हैं देखिए। और ये देखिए सिंहासन है जो कि हाथी के दांत से बना हुआ है। तो यार ये हाथी दांत से बने हुए काफ़ी सारा सामान यहाँ पे। ये बक्सा देख सकते हैं, आइवरी का बना हुआ है। और जो पालकियाँ होती थी उन पे ये लगे होते थे, जो लायन और टाइगर अलग अलग शेप में बनाने की मशीन भी है यहाँ पे। रानी का कुछ सामान यहाँ रखा हुआ है, हाथी दांत के चूड़े हैं और इत्रदान जो इसमें इत्र रखा जाता था। और यार देखिए ताले और चाबी कितने बड़े हुआ करते थे पहले। तो ये है ओल्ड लॉक्स एंड कीज़।
बहुत भारी और बड़े हैं यार। ये पुराने कांटे और बाट जो कि आज भी देखे जा सकते हैं। और यार उस टाइम की वॉशिंग मशीन देखिए, कपड़े धोने की मशीन। और जो पंखा आप देख रहे हैं उस टाइम बिजली नहीं थी, बट ये मिट्टी के तेल इसमें डाल के चलाया जाता था, इसको मिट्टी के तेल से ही चलाया जाता था। और यहाँ पे कपड़े धोने की मशीन, ये आइवरी का कैबिनेट बना हुआ है छोटा सा। और ये देख सकते हैं बहुत बड़ा संदूक है, दो संदूक रखे हुए हैं, बहुत ही शानदार। तो यार कुछ इस तरह की चीज़ें यहाँ पे हैं। और पीछे देख सकते हैं एक हाथी बहुत बड़ा <laughs> पत्थर का हाथी बना हुआ है, लेकिन रियल लग रहा है एकदम। तो शस्त्रागार में चलते हैं आपको लेके, जहाँ पे पुराने शस्त्र और अस्त्र उस ज़माने के आपको दिखाएंगे। ये है शस्त्रागार, armoury and wild life gallery. और ये छोटे छोटे कुछ कैनन्स यहाँ रखे हुए हैं। ये बूंदी राजवंश, the royal house of Bundi. तो यार यहाँ पे पूरा जो जनरेशन बाय जनरेशन पूरा एक चार्ट बना हुआ है, इसमें हम देख सकते हैं जितने भी राजा हुए हैं। तो हम अभी लेटेस्ट जो राजा हैं वो हैं महाराजा नाइनटीन फोर्टी फाइव से नाइनटीन सेवेंटी सेवन महाराजा रंजीत सिंह जी। और Kota राजवंश, ये था बूंदी और ये Kota राजवंश, the royal house of Kota. तो यार ये है शस्त्रागार, ये एंट्री गेट पे रखा जाता था। सर्व धातु से बनी नौबत, सेवन मेटल से बना हुआ है।
गोर भैंसा है, <laughs> घड़ियाल। तो यार ये है रॉयल रेजिडेंस जहाँ पे राजा रहा करते थे। और यार बहुत खूबसूरत काइंड ऑफ शीश महल हम कह सकते हैं इसको। तो मिरर्स लगे हुए हैं, देख सकते हैं।
आपका ऊपर का भी टिकट है सौ रुपया।
हाँ जी, ऊपर कुछ है अच्छा देखने का। तो यार पंखे काफ़ी पुराने हैं, हालांकि उस ज़माने के नहीं है राजाओं के टाइम के, बट हाँ काफ़ी पुराने पंखे लगे हुए हैं। आपको अंदर से दिखाते हैं आ, महल जो कि था रेजिडेंस ऑफ महाराजा। ये बेडरूम है एक महाराजा का, और यार काफ़ी ऊंचाई पे बना हुआ है। पास ही में चंबल बहती है, अगर चंबल ब्रिज अगर आपको देख विजिबल हो सामने तो आप देख सकते हैं। तो यार चंबल नदी के पास में बना हुआ था, तो गर्मी के टाइम भी काफ़ी ठंडा रहा करता होगा ये। और बहुत खूबसूरत यार पेंटिंग्स थी इस पर, काफ़ी हट चुकी हैं। और इतना बड़ा मिरर लगा हुआ है सामने, देख सकते हैं। यार राजस्थानी आर्ट आप देख सकते हैं पेंटिंग्स में, वो कंप्लीट हेरिटेज लुक है यार। उसके अलावा ये है राजगद्दी जहाँ पे वो बैठा करते थे अपने रूम से बाहर आके, जो कि इसको अभी भी वैसा ही लुक देने के लिए अभी भी सजा के रखा गया है। ये देख सकते हैं। आपको लेके चलते हैं इसके ऊपर की तरफ, जिसका रास्ता है यहाँ से। और यार गेट देख सकते हैं आप कितने छोटे हैं, इसका रीज़न मैंने आपको बता ही दिया था। तो यार यहाँ से ऊपर जाने के लिए एक्स्ट्रा टिकट है जो कि है फिफ्टी रुपीज़ एडिशनल है ना। अगर नीचे वाला पार्ट देखना है तो फिफ्टी रुपीज़ में आप देख सकते हैं।
यहाँ से चलेंगे बाहर। तो यार फिफ्टी रुपीज़ तो वर्थ है इसकी, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि ये पार्ट तभी देखने दिया जाएगा अगर आपके पास एडिशनल टिकट है तो ही। और ये वॉच टावर जहाँ से कुछ कोई अंदर आ ना सके इजीली, दूर से देखा जा सके अगर कोई एंटर करने की कोशिश कर रहा है तो इस तरह के वॉच टावर बनाए जाते थे। और ये झरोखे और छतरियाँ आप देख सकते हैं। यहाँ से चलते हैं और ऊपर। तो यार यहाँ पे है भीम महल। तो यार ये है इसका मेन एंट्रेंस जहाँ से हम अंदर आए हैं। और महल का जो एंट्रेंस है पैलेस का वो है यहाँ से। हम आ गए हैं और ऊपर। वाह, तो यार यहाँ पे देखिए कितनी सारी जो पिलर्स देख सकते हैं, काफ़ी सारे पिलर्स यहाँ बने हुए हैं। तो यार कुछ काफ़ी सारा पार्ट जो है इसका बंद कर दिया गया है। तो यहाँ जो राजा है उनकी मीटिंग्स वगैरह हुआ करती थी और यहाँ आसपास कुछ रूम्स भी बने हुए हैं। तो चलते हैं इसके और ऊपर वाले पार्ट में। तो यार इससे भी ऊपर जा रहे हैं हम। वाह,
ये बड़ा महल है,
यहाँ पे भी महल है। तो ये राजा माधो सिंह जी ने बनाया था सिक्सटीन ट्वेंटी फाइव।
ये सबसे पहले का
तो यार बड़ा महल, इसमें ताला लगा हुआ था, इन्होंने हमारे लिए खोला है।
का
यहाँ पे हम शूज़ पहन के नहीं जा सकते हैं, तो शूज़ खोल के हमें जाना पड़ेगा। साफ़ सफाई का बड़ा ध्यान रखा गया है। तो यार देखिए ये सात सौ साल पुराना महल है ये, और
ये सात सौ साल पुराना महल है और ये पेंटिंग है सब पहले की है, अभी कुछ भी नहीं है।
पेंटिंग्स लगाई हुई है ना, कांच की ही पेंटिंग्स,
कांच की भी, कांच के ऊपर लगा रखी, बिना कांच की भी है, कांच की भी है।
बालकनी टाइप बना हुआ है हवा के लिए। तो यार देख सकते हैं वेंटिलेशन के लिए बहुत खूबसूरत पेंटिंग्स के साथ में इसको बनाया गया है। और
ये सूर्य नारायण भगवान है।
अच्छा, तो ये भगवान की मूर्ति लगी हुई है।
ये लोग क्या है, किले में जाते थे ना तो दस ये डंडा लेके जाते, जैसे मौसम खराब हो गया तो उनका दर्शन नहीं कर पाए, तो इनका ही करते थे लोग।
हम्म हम्म अच्छा, इनका भगवान। और ये है मेन बेडरूम है ना। वाह,
ये उनका बेडरूम है।
तो यार देख सकते हैं उस ज़माने का सात सौ साल पुराना बेडरूम, बहुत ही खूबसूरत।
पेंटिंग भी इतनी पुरानी है, जब से महल बना है जब की पेंटिंग।
तो ये पेंटिंग्स देख रहे हैं, सात सौ साल से इसको संजो के रखा गया है। उम्मेद सिंह जी जिन्होंने जो यहाँ के महाराज हुए हैं लास्ट, तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी भी
सबसे ज़्यादा राज उमेश सिंह जी ने ही किया है।
सबसे लंबा जो रूल किया है और उम्मेद सिंह जी ने किया है।
Kota में हॉस्पिटल भी इन्होंने बनवाया।
तो यार ये बेडरूम बहुत ही खूबसूरत है, वेंटिलेशन के साथ में खिड़कियाँ हैं और ये झरोखा यहाँ से बाहर का बेडरूम से ही बाहर का जो लुक है, बाहर के जो नज़ारे को देख सकते थे। तो यार देखिए कितना प्यारा बेडरूम बनाया हुआ है। हालांकि इस पर अभी पर्दे डाल दिए गए हैं और इस तरह से ये बना हुआ है। और यहाँ से अगर हम देखें तो जाली लगी हुई पूरी और पूरा गेट सामने से देख सकते हैं कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा है। तो सामने गेट है, मेन गेट एंट्री के लिए वहीं से ऊपर से आते हैं। तो यार बहुत ही प्यारे तरीके से इसको आर्किटेक्ट किया गया है, मज़ा आ गया इसको देख के। तो यार एडिशनल टिकट लेना ज़रूरी है, मैं तो यही कहूँगा अगर आप आ रहे हैं तो एडिशनल टिकट ज़रूर लीजिए और पूरा इसको विजिट कीजिए, बहुत अच्छी चीज़ है देखने लायक। तो ये राजा जो मेन बड़ा महल इसे कहा जाता है, जो मेन राजा और रानी थे उनके लिए बेडरूम बना हुआ है।
सबसे ज़्यादा राज इन्होंने दोनों ने किया है।
माधो सिंह जी ने और उम्मेद सिंह जी ने सबसे ज़्यादा राज किया है ना।
और उमेश सिंह जी राज तो सबने किया है, पर जैसे ही
हाँ, मतलब उनका लंबा टाइम रहा है, ज़्यादा टाइम तक उन्होंने राज किया है।
इन लोगों ने तो अंदर अंदर ही किया और इन्होंने बाहर भी किया, गरीबों की भी सहायता की, सब लोगों की मदद की है इन्होंने।
अच्छा जी, हाँ मतलब ये थोड़े से दयावान थे।
हाँ, यहाँ पे हॉस्पिटल भी इन्होंने बनवाया हमें
एक हॉस्पिटल भी बनवाया उम्मेद सिंह जी ने, उम्मेद जी के नाम से कॉलेजेस, काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ उम्मेद सिंह जी ने बनाई है, जो यहाँ के आखिरी राजा थे।
और कॉलेज भी इन्होंने बनवाया था। मतलब अंदर बाहर अंदर भी
तो ये था बड़ा महल। इसी के साथ अब हम चलते हैं बाहर और यहाँ से सिटी व्यू और चंबल नदी का बहुत ही खूबसूरत नज़ारे को हम देख सकते हैं। तो यार यहाँ आ गए हैं हम काफ़ी ऊपर और मेरे पीछे देख सकते हैं शहर का नज़ारा। तो खिड़की तो नहीं कहूँगा, झरोखा बना हुआ है, एक छतरी टाइप देख सकते हैं। और यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ पीछे का व्यू। तो ये पूरा महल का ही पार्ट है, बट यहाँ पे अलाउ नहीं जाना। तो ये सर्वेंट्स के लिए हो सकता है, सर्वेंट्स या फिर जो भी महल में काम करने वाले रहते होंगे उनके जो क्वार्टर्स टाइप कुछ बने हुए हैं। तो ये है सात सौ साल पुराना महल, जिसको कि जनरेशन बाय जनरेशन डेवलप किया गया। और यहाँ के आखिरी राजा थे माधो सिंह और उसके बाद महाराजा उम्मेद सिंह जी। और चंबल के बिल्कुल किनारे पे ये बना हुआ है, सामने चंबल नदी का ब्रिज आप देख सकते हैं। तो साथ ही साथ एक झरोखा यहाँ भी बना हुआ है। तो ये संगमरमर की बनी हुई है और यहाँ पे यहाँ राजा जो है यहाँ बैठा करते थे और कौन क्या कर रहा है यहाँ से पूरा जायज़ा करते थे, मौका मुआयना करते थे। तो ये पूरा संगमरमर का एक छतरी सी बनी हुई है। तो यहाँ से बेडरूम से निकल के वो देख सकते थे कि कौन क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, यहाँ से पूरा मॉनिटर कर सकते थे।
तो यार उस टाइम पे भी राजाओं की बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी हुआ करती थी, गवर्नेंस पूरा देखना पड़ता था राजाओं को। तो यार इसी के साथ में ये महल होता है पूरा। और अब हम चलेंगे नीचे, वक्त हो गया है शाम का, ये बाहर आ गए। तो यार ये था Kota का garh palace, जो कि है museum और सिटी पैलेस के नाम से भी इसको जाना जाता है। तो यार उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो यार लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो इसको शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यार मिलते हैं नई वीडियो के साथ, और उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, और इसी तरह यार प्यार देते रहिए और लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय, अलविदा।